नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे। बेटा आज हम लोग पढ़ेंगे फैक्टर पेमेंट्स और ट्रांसफ़र पेमेंट्स के बारे में। देखो बेटा, फैक्टर पेमेंट्स मैंने आप लोगों को बताया था क्या होती है, मेहनत की कमाई। दूसरी तरफ मैंने ट्रांसफ़र पेमेंट्स आप लोगों को बता दूं, ये होती है बिना मेहनत की कमाई, आसान भाषा में। फैक्टर पेमेंट्स का मीनिंग क्या होता है बेटा, देखो ये जो इनकम होती है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शंस को मिलती है, किसके बदले में, प्रोडक्टिव सर्विसेज देने के बदले में। देखिए मीनिंग में लिखा हुआ है, it refers to income received by factor of production for rendering factor services in the production process. जो मैंने आप लोगों को आसान भाषा में बताया वही यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है। दूसरी तरफ बात करते हैं हम ट्रांसफ़र पेमेंट्स की। तो ट्रांसफ़र पेमेंट्स मैंने आप लोगों को बताया विदाउट रेंडरिंग यानी प्रोडक्टिव सर्विसेज मिल जाती है, या फिर फैक्टर सर्विसेज दिए बिना ही आप लोगों को मिल जाती है। It refers to income received without rendering any factor services in return. यहाँ पे जो टी है वो डी होगा बाबू, रेंडरिंग होगा, रेंडरिंग नहीं होगा, वो रेंडरिंग होगा, आप लोग ठीक कर लीजिएगा। अच्छा देखो, जो फैक्टर पेमेंट्स होती हैं हमारी National income, domestic income दोनों ही जगहों पे इंक्लूड होती है। एक चीज़ बताइए, आप लोग अपने देश को बाहर दिखाना चाहते हो, जीडीपी को बाहर शो ऑफ करोगे, National income को बाहर शो ऑफ करोगे, क्या दिखाओगे? हराम की कमाई को शो करोगे या फिर आप लोग शो करोगे मेहनत की कमाई को? मेहनत की कमाई को कि हमारा देश मेहनत से कितनी तरक्की कर रहा है, है ना, कितना पैसा कमा रहा है, उसको आप लोग इंक्लूड करोगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है फैक्टर पेमेंट्स को हम लोग National income, domestic income दोनों ही जगहों पे इंक्लूड करते हैं। दूसरी तरफ आता है क्या हमारा ट्रांसफ़र पेमेंट्स, इनको हम National income, domestic income दोनों ही जगहों पे इंक्लूड नहीं करते। फैक्टर पेमेंट्स जो होती है रिसीव करता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, और दूसरी तरफ ट्रांसफ़र पेमेंट्स को कौन रिसीव करते हैं? ज़्यादातर हाउस होल्ड्स और गवर्नमेंट। जो आप लोगों की पेंशन्स होती हैं, ओल्ड एज पेंशन्स होती हैं, हाउस होल्ड्स को मिलती हैं, डोनेशंस होती हैं, जैसे सीएम रिलीफ फंड्स थे, ये सब चीज़ें किसको मिलती है? गवर्नमेंट को मिलती है। आप लोग इस बात को याद रखिएगा। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं फैक्टर पेमेंट्स की तो क्या होते हैं? Rent, profit, wages, interest. दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं ट्रांसफर पेमेंट्स की तो ये क्या होते हैं? Scholarship, old age pension etcetera. बेटा अब इसको आप लोगों ने पढ़ लिया, NOTES में मैंने कैसे लिखवाया हुआ है आप लोगों ने देख लिया, लेकिन अब हम लोग इसको किस तरीके से करेंगे उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। देखिए भाई, एक तरफ आती है आप लोगों की फैक्टर पेमेंट्स, एक तरफ क्या आती है आप लोगों की फैक्टर पेमेंट्स, क्या आती है फैक्टर पेमेंट्स, क्या आती है आप लोगों की फैक्टर पेमेंट। दूसरी तरफ आप लोगों की आती है क्या? Transfer payment, क्या आती है? Transfer payment. ओके बेटा, कोई दिक्कत परेशानी बताओ, ठीक है। दोनों के बीच का भी हम डिफरेंस के बारे में बात करेंगे। देखो भाई, जो फैक्टर पेमेंट्स होती है रिसीव कौन करता है आप लोगों की? ये रिसीव करता है आप लोगों का फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। कौन रिसीव करता है? फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ये रिसीव करता है। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन बेसिकली बाबू चार होते हैं आप लोगों के, लैंड, लेबर, एंटरप्रेन्योर और कैपिटल आप लोगों की क्या होते हैं, चार फैक्टर प्रोडक्शन होते हैं ओनली। हमारी पूरी की पूरी इकोनॉमी में, पूरी धरती में बस चार फैक्टर प्रोडक्शन होते हैं, ये याद रखिएगा इस चीज़ को। अच्छा, दूसरा पॉइंट मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बता देता हूँ, ठीक है। फैक्टर फैक्टर पेमेंट्स में क्या क्या चीज़ें आती हैं। देखो, आप लोगों को पता होगा लैंड, अगर आप किसी का लैंड पे रहते हैं किराए पे लेके, तो उसको क्या देना पड़ता है, किराया देना पड़ता है। लेबर को अपने पास रखेंगे तो क्या देना पड़ेगा, वेज देना पड़ेगा, सैलरीज देनी पड़ेगी। एंटरप्रेन्योर जो बंदा बिजनेस करता है, जो मालिक होता है, वो क्या लेता है, प्रॉफिट लेता है। अच्छा, अकाउंट्स पढ़ी है, अकाउंट्स में कैपिटल के बदले में क्या देते हैं आप लोग, इंटरेस्ट देते हैं। कोई दिक्कत परेशानी, ये चीज़ें आती हैं फैक्टर पेमेंट्स के अंदर आप लोगों की। उसके बाद आप लोगों को बताइए, एक चीज़ बताइए, एक चीज़ मैं आप लोगों से पूछता हूँ, आप लोग मेरे को बताइएगा, या मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता हूँ, आप लोगों को समझ आएगा। देखिए, ये जो फैक्टर पेमेंट्स होती है आप लोगों की, देखिए फैक्टर पेमेंट्स में क्या होता है, जैसे मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, इसके बदले में मैं आपसे क्या लूँगा, फ़ीस लूँगा। मैं आप लोगों को टीच करूँगा, उसके बदले में आपसे फ़ीस लूँगा। तो ये क्या है, दो तरफा ट्रांजेक्शन है। क्या है ये, बाईलैटरल है। क्या है ये, बाईलैटरल ट्रांजेक्शन है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ट्रांसफ़र पेमेंट्स में, तो इसमें क्या होता है, पैसा आता है, इसके बदले में आप लोगों ने कुछ काम किया नहीं होता। यहाँ पे देखिए, जैसे गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट आपको पेंशन देती है ओल्ड एज में, ठीक है। ये मैं हूँ, मेरा नाम साहिल है, मैं साठ साल का हो गया, मान लीजिए साठ साल से ज़्यादा का हो चुका हूँ, तो मेरे को पेंशन मिलेगी गवर्नमेंट से, है ना। तो इसके बदले में मैं कोई काम नहीं करके दूंगा, इसके बदले में कोई काम नहीं करके दूंगा, है ना। तो ये बात यहाँ पे आती है। ये क्या होती है आप लोगों की यूनिलैटरल, एक तरफा ट्रांजेक्शन्स होती हैं। इस बात को आप लोग याद रखेंगे। ये कौन सी ट्रांजेक्शन्स होती हैं, ट्रांसफ़र पेमेंट्स यूनिलैटरल। अच्छा, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं आप लोगों के लिए, ट्रांजेक्शन्स कौन सी होती हैं, ये बाईलैटरल होती है हम लोगों के लिए। ये कौन सी होती है, बाईलैटरल ट्रांजेक्शन्स ये होती है आप लोगों की। कोई दिक्कत आप लोगों को, परेशानी बताओ। देखो, ट्रांसफ़र पेमेंट्स रिसीव कौन करेगा ज़्यादातर, मैंने आप लोगों को बताया था, ये ज़्यादातर हाउस होल्ड या फिर गवर्नमेंट ही रिसीव करती है। गवर्नमेंट और हाउस होल्ड ही इसको रिसीव करते हैं, मैंने बताया था आप लोगों को, भूले नहीं होंगे आप लोग, I hope. Second point, example क्या क्या हो सकते हैं इसके अंदर। देखिए बेटा, एक होती है old age pension, old age pension वो भी इसके अंदर ही आप लोगों की आती है, वो भी आप लोगों की इसी के अंदर आती है। दूसरा, स्कॉलरशिप जो होती है वो भी इसी के अंदर आती है। ओके बेटा, अच्छा एक चीज़ और बताई थी मैंने आप लोगों को तीसरे पॉइंट पे, ट्रांजेक्शन्स कौन सी होती हैं transfer payment. Transfer payment आप लोगों की ट्रांजेक्शन्स होती हैं यूनिलैटरल, एक तरफा ट्रांजेक्शन्स आप लोगों की ये होती है।
I hope कि आप लोगों को पता चल गया होगा फैक्टर पेमेंट्स क्या होती हैं, ट्रांसफ़र पेमेंट्स क्या होती हैं। फैक्टर पेमेंट्स क्या होती हैं, कौन रिसीव करता है इसको? Factor production. फैक्टर प्रोडक्शन चार होते हैं, land, labour, entrepreneur, capital. Example क्या होता है, क्या क्या मिलता है लैंड के बदले में? रेंट, लेबर के बदले में वेज, एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट मिलता है, कैपिटल के बदले में इंटरेस्ट। ट्रांजेक्शन्स कौन कौन सी कौन सी होती हैं ये फैक्टर पेमेंट्स कौन सी ट्रांजेक्शन्स होती है? दो तरफा, एक हाथ से लो दूसरे हाथ से दो। अच्छा, ट्रांसफ़र पेमेंट्स कौन कौन रिसीव करता है इसको? हाउस होल्ड्स और गवर्नमेंट। एग्जाम्पल्स क्या होते हैं इसके? Old age pension, scholarship. Transactions कौन सी होती है? एक तरफा, यूनिलेटरल। बेटा याद रखेंगे इस चीज़ को आप लोग। I hope कि आज की क्लास में आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो मैं आप लोगों से मिलता हूँ बेटा नेक्स्ट क्लास में। Till then tata, bye bye.